Hey what's up traders, welcome back to the channel and hope you are doing very well as always. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं forex trading के बारे में and this video is sponsored by octafx, जिसके काफी एड्स आपने देखे होंगे। इसके अलावा जो हमारे बड़े क्रिएटर्स हैं वो भी इस पे वीडियोस बनाते रहते हैं, हमारी जो इंडियन टीम के मेंबर्स हैं वो भी इसको प्रमोट करते हैं, ठीक है। तो इस प्लेटफॉर्म के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे और पहले बात करते हैं कि भैया forex trading होती क्या है, ये तो बता दो आगे बढ़ने से पहले। अब देखो यार, आप क्रिप्टो में आ ही चुके हो, मतलब कि trading में आ ही चुके हो, तो आप सभी को पता होना चाहिए कि भाई trading ना सिर्फ क्रिप्टो में होती है, ना सिर्फ शेयर मार्केट में होती है, बल्कि और भी ऐसे मार्केट्स है जहां पर आप trading कर सकते हो। For an example forex trading. Forex trading को कुछ लोग फॉरेक्स एक्सचेंज मार्केट भी बोलते हैं, कुछ लोग इसको करेंसी trading मार्केट भी बोलते हैं। अब ये होता क्या है, इसको थोड़ा सा मैं आपको एक रफली एग्जांपल से समझा देता हूँ। मान लीजिए आप आज की तारीख में आपके पास कुछ रुपए हैं और उस रुपए को लेकर आप आ, अमेरिका में जाना चाहते हो। मान लीजिए मेरे पास आज सत्तर रुपये और सत्तर रुपये को मैं अमेरिका में ले जाना चाहता हूँ, तो वहाँ पर रुपए थोड़ी चलते हैं, वहाँ पर डॉलर चलते हैं, ठीक है। जिनको आइडिया नहीं है उनके लिए ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बाकी जो स्मार्ट बंदे उनके लिए ये वाला पॉइंट थोड़ा सा, ये वाला जो पार्ट है ना स्किप कर देना कि फॉरेक्स एक्सचेंज क्या होता है या forex trading क्या होता है। तो जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं बता रहा हूँ सिर्फ कि मान लीजिए आज मेरे पास सत्तर रुपये, तो मैं क्या चाहूँगा कि भाई सत्तर रुपये को देकर मैं एक बार डॉलर ले लूँ और डॉलर को लेकर फिर मैं अमेरिका चल जाऊँ, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर डॉलर चलते हैं। तो मैं अपने किसी भी एक्सचेंजर के पास जाऊंगा और उसको कहूंगा कि भाई मेरे पास ये रुपए हैं और इसको आप कन्वर्ट कर दीजिए डॉलर में, या फिर आप रुपए लेकर मुझे डॉलर दे दीजिए। तो एक सपोज हमने एग्जांपल के लिए सत्तर रुपये मेरे पास और मैं उस आज की तारीख में एक डॉलर की वैल्यू है सत्तर रुपये फॉर एन एग्जाम्पल, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, सत्तर रुपये देकर एक डॉलर ले लूंगा। अब उस एक डॉलर को लेकर मैं अमेरिका जाता हूं, वैसे एक डॉलर लेके नहीं जाएंगे <laughs> ठीक है, तो मान के चलते अपन एक डॉलर लेके अपन अमेरिका जाते हैं और एक डॉलर हमने खर्च भी नहीं करा, ठीक है, सपोज हम सिर्फ ऐसे इमेजिन कर रहे हैं, बाकी खर्चा वर्चा सब होता है। उस एक डॉलर को हम नहीं खर्च करते और सपोज हम अपनी पॉकेट में रख लेते हैं, ठीक है, फॉर एन एग्जांपल। और जब हम उस एक डॉलर को लेकर वापस से इंडिया में आते हैं और उस एक डॉलर को एक्सचेंज कराते हैं तो फॉर एन एग्जांपल उस एक डॉलर की वैल्यू बहत्तर रुपये हो जाती है, ठीक है। अब वो तिहत्तर भी हो सकती है, चौहत्तर भी होती है, ठीक है, हम सिर्फ एग्जाम्पल ले रहे हैं कि बहत्तर रुपये हो जाती है। तो हम सोचेंगे कि यार मैं तो जब यहाँ इंडिया से अमेरिका गया था तब तो एक डॉलर की वैल्यू सत्तर चल रही थी, अब मैं जब लौट के आया हूं तब एक डॉलर की वैल्यू बहत्तर रुपये हो गई, ऐसा क्यों? तो यहां पर आता है डिमांड एंड सप्लाई का कॉन्सेप्ट। अब ये जो फॉरेक्स मार्केट होता है ये इसी पर बेस होता है, यानी कि जब किसी पर्टिकुलर करेंसी की डिमांड ज्यादा होती है तो उसकी फिर वैल्यू भी बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये होती है forex trading और इसी के थ्रू अब हमें पैसा कमाना सीखना है, ठीक है, मतलब करेंसियों के बीच में हमें लेन देन करना है, ट्रेड करना है। जैसे रुपी को डॉलर में, डॉलर को यूरो में, इस तरीके से हम करेंसी के बीच में Trading करते हैं। तो ये होती है बेसिकली forex trading, समझ गए? बहुत सिंपल सा और बहुत छोटा सा एग्जांपल दिया है। अब फॉरेक्स का जो डेली का मार्केट है, डेली की जो Trading वॉल्यूम है, क्या आपको पता है वो पाँच से सात ट्रिलियन डॉलर की है। अब पाँच से सात ट्रिलियन डॉलर ये कितना बड़ा नंबर है आपको बताने की जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल के लिए यूएस मार्केट या फिर इंडियन मार्केट की जो 30 दिन की वॉल्यूम होती है उतनी यहाँ पर एक दिन में वॉल्यूम कंप्लीट हो जाती है। इतना बड़ा ये मार्केट है, इतना ह्यूज मार्केट है, ठीक है। और इस मार्केट की एक और अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको पंप एंड डंप वाला सीन देखने को नहीं मिलता। जनरली हम देखते हैं क्रिप्टो में पंप हो गया, डंप हो गया, पंप आ गया, कब डंप आएगा, ये सब बातें हमें क्रिप्टो में देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर ज़्यादा पंप एंड डंप वाला सीन नहीं होता। प्राइस जो है थोड़ा बहुत करेक्शन लेती है, थोड़ी बहुत उठती है, बस यही इसमें सीन चलता है। और छोटे टाइम पीरियड में ही आप अच्छा खासा यहाँ से आरओआई निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये ज़्यादा रिस्की मार्केट नहीं है, इसलिए आप इसको एक बार देख सकते हो अगर आपको इंटरेस्ट है फॉरेक्स में, ठीक है। तो forex trading के लिए जो सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म अभी तक है, जो कि अवार्ड विनिंग प्लेटफॉर्म है और बहुत सारे अवार्ड्स इनको सालों से मिलते हुए आ रहे हैं, मतलब बहुत सारे अवार्ड्स ये जीतते हुए आ रहे हैं, अवार्ड विनिंग प्लेटफॉर्म है ये octafx, ठीक है। और octafx दिल्ली कैपिटल की ऑफिशियल Trading पार्टनर है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं octafx के बारे में, इसका अच्छे से रिव्यू करने वाले हैं, क्या क्या फीचर्स आपको इसमें मिलने वाले हैं, ठीक है, डिपॉजिट के यहाँ क्या क्या आपको ऑप्शन मिलेंगे, तो ये सब चीजें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से अब रिव्यू के पार्ट को डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हो अब हम आ चुके हैं octafx की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर बताया गया है कि इनको अभी इंडस्ट्री में 10 साल हो चुके हैं और इसी मौके पर ये एक गिव अवे भी कर रहे हैं। जैसा आप देख सकते हो, our gifts to chance to win a family trip to Dubai, two X faster, hundred percent deposit bonus, one two hundred crypto leverage, ये सब इसमें बताया गया है। और अगर आप सेलिब्रेशन को ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ पर एक ज्वाइन का बटन दिया हुआ है, जहाँ पर आप क्लिक करके इनका एक फॉर्म वगैरह खुलेगा, यहाँ से आप इनको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अभी हम ज्वाइन नहीं करेंगे, जो जो मेन फीचर्स है उसको देख लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो कि octafx को बहुत सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। और अवार्ड्स में अगर आप जाओगे तो trade forex and C F D S with multi award winning broker, तो यहाँ पर इनको बेस्ट ई सी एन ब्रोकर का अवार्ड 2021 में दिया गया है वर्ल्ड फाइनेंस की तरफ से। इसके अलावा, इसके अलावा अगर आप नीचे जाओगे तो Best Trading Platform 2021 का भी इनको अवार्ड दिया गया है एफएक्स डेली इन्फो की तरफ से। इसके अलावा अगर आप नीचे जाओगे तो इनको इसी साल में decade of excellence in forex Asia 2021 का भी इनको एक अच्छे से रिवॉर्ड दिया गया है global banking and finance review की तरफ से, ठीक है। इसके अलावा इनको बेस्ट फॉरेक्स ब्रोकर एशिया 2021 का भी खिताब दिया गया है। और अगर हम नीचे चलते हैं तो इसी तरीके से मोस्ट ट्रांसपेरेंट ब्रोकर का 2020, सॉरी 2020 में इनको अवार्ड दिया गया है। इसके अलावा और भी इनको अवार्ड दिए गए हैं, best forex copy trading platform 2020 में भी इनको अवार्ड मिला है। इसके अलावा आप देख सकते हो बेस्ट फॉरेक्स ब्रोकर नाइजीरिया 2020 में भी इनको अवार्ड दिया गया है ग्लोबल बैंकिंग एंड फाइनेंस की तरफ से।
अगर हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हो best CFD broker Asia Pacific 2020 का भी इनको अवार्ड दिया गया है और इनकी बेस्ट क्रिप्टो करेंसी ब्रोकर का भी इनको अवार्ड दिया गया है 2020 में। और अगर आप स्क्रॉल करोगे तो फिर ये प्राइस चलता, ये जो लिस्ट है अवार्ड की, ये चलती जाएगी 2021 में। बेस्ट फॉरेक्स ये सब आप देख सकते हो। अब हम आगे चलते हैं दोस्तों, देखते हैं आगे इसमें और क्या फीचर्स हैं। आगे हम चलते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि start trading on your terms. यहाँ पर दो टाइप के आप अकाउंट बना सकते हो। एक तो होता है मेटा ट्रेडर 5 जो कि थोड़े प्रोफेशनल के लिए होता है, जो कि एडवांस फीचर होते हैं उसमें, और एक होता है मेटा ट्रेडर्स 4 जो कि थोड़े बेसिक्स या फिर बिगनर्स के लिए अच्छा होता है मेटा ट्रेडर्स 4। अभी हम मेटा ट्रेडर्स 4 पर अकाउंट बनाकर आपको बताएंगे। चूज योर अकाउंट टाइप, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। अभी हम इसी पर आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो, आप विंडो पर भी इसको चला सकते हो, इसके अलावा आईओएस डिवाइस पर भी, एंड्रॉयड पर भी, और इनकी वेबसाइट वगैरह भी तो है ही। इसके अलावा आप देख सकते हो octafx का ये ट्रेडिंग ऐप है, बहुत सिंपल सा इनका इंटरफेस होता है, तो ईजिली आप इसको चला सकते हो। यहाँ पर बताया गया है जो भी गूगल प्ले स्टोर के बारे में, forex trading accessibility for everyone. यहाँ पर आप एक तो डेमो अकाउंट क्रिएट कर सकते हो या फिर प्रैक्टिस अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। और जब आपको लगे कि मुझे ट्रेडिंग आ चुकी है तो यहाँ पर आप स्टार्ट ट्रेडिंग पर क्लिक करके ट्रेडिंग को स्टार्ट कर सकते हो। फिर आप अपना रियल अकाउंट भी बना सकते हो। यहाँ पर इजीली आप log in to your personal areas, तो यहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड को करके और आप अपना रियल अकाउंट बना सकते हो। इसके अलावा प्रैक्टिस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ओपन अ न्यू अकाउंट, यहाँ पर आपको लगभग एक ट्रेडिंग अकाउंट मिल जाएगा, जैसा आप देख सकते हो। Join more than 35 lakhs traders, तो यहाँ पर आप first name, last name, email address और पासवर्ड वगैरह फिल करके इनका डेमो अकाउंट भी बना सकते हो, ठीक है। अभी हम आएंगे इस अकाउंट वगैरह पर, नीचे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो 50% बोनस ऑन डिपॉजिट, ठीक है, यानी कि अगर आप जो भी अमाउंट डिपॉजिट करते हो उस पर आपको 50% डिपॉजिट मिल, डिपॉजिट बोनस मिल जाता है। जैसे एक रुपये अगर आप डिपॉजिट कर रहे हो तो एक रुपये के बदले में आपको डेढ़ रुपये मिल जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर 50 बोनस है, 50% का बोनस है जो कि डिपॉजिट पर है। और काफ़ी अच्छी बात है कि आपको ये 50% बोनस देता है डिपॉजिट पर। बहुत कम ऐसे प्लेटफॉर्म होते हैं जहां पर 50% बोनस मिलता है डिपॉजिट पर, ठीक है। तो ये भी इनका एक स्पेशल और एक काफ़ी अच्छा फीचर है। Learn more about 50% deposit bonus, तो इसके बारे में आप डिटेल से भी जान सकते हैं अगर आपको इंटरेस्ट है। नेगेटिव बैलेंस प्रोटेक्शन, तो ये भी इसमें एक अच्छी है सिक्योरिटी के हिसाब से। लर्न अबाउट सिक्योरिटी पर जाके आप इसके बारे में डिटेल से पढ़ सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हो। Why choose forex trading with octafx। अब octafx को ही आप क्यों चुने forex trading के लिए, ये क्यों जाना माना है वो भी अभी मैं आपको बताऊंगा। No commission on deposit and withdrawals, no swaps, no hidden fees, no delays, ठीक है, ये इसमें बताए गए हैं। इसके अलावा दोस्तों आप बात करते हैं कि आप किस तरीके से इसमें अकाउंट बना सकते हो और अकाउंट कितने टाइप के हैं इसमें। एक तो है मेटा ट्रेडर 5 और दूसरा है मेटा ट्रेडर 4। अब मेटा ट्रेडर जो 5 है वो मोस्टली एडवांस लोगों के लिए होता है, लेकिन जो बिगनर्स है जो कि अभी अभी फॉरेक्स में आ रहे हैं तो उनके लिए मेटा ट्रेडर 4 अकाउंट बहुत अच्छा है। And there are no commission and markup charges at all both in M T four and M T five account.
अगर हम इसके लर्न मोर पर क्लिक करेंगे तो आपको मेटा ट्रेडर 5 और मेटा ट्रेडर 4 के बीच में एक अच्छा सा कंपैरिजन मिल जाएगा। जैसा आप देख सकते हो एम टी फाइव और एम टी फोर के बीच में दोनों में कंपैरिजन बताया गया है। स्प्रीड का कंपैरिजन आप देख सकते हो, इसके अलावा कमीशन भी आप देख सकते हो, दोनों में ही कोई भी कमीशन नहीं है, यानी कि नो कमीशन। और इसके अलावा डिपॉजिट भी दोनों में सेम है, जैसा आप देख सकते हो। इंस्ट्रूमेंट में आप देख सकते हो thirty two currency pair, thirty two currency pair, gold and silver, वही गोल्ड एंड सिल्वर, ठीक है। तो ये भी सेम सेम है। लेवरेज यहाँ देख सकते हो five is to five hundred, one is to five hundred और यहाँ भी वन इस टू फाइव हंड्रेड है, तो इसके बीच में भी आप देख सकते हो। इसके अलावा मिनिमम वॉल्यूम आप देख सकते हो, मैक्सिमम वॉल्यूम दोनों में बताई गई है। इधर जो एम टी फाइव में फाइव हंड्रेड का लोड से, इधर टू हंड्रेड का लोड से, इसके अलावा और भी जितने आप कंपैरिजन है देख सकते हो। मार्जिन कॉल लेवल और स्टॉप आउट लेवल में दोनों में अंतर इसमें दिखाया गया है, ठीक है। पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट, ये दोनों में आप अंतर साफ देख सकते हो। हेजिंग में आप देख सकते हो एक्सपर्ट एडवाइजर, स्वैप, तो इन दोनों में ये कंपेरिजन बताया गया है। मेनली ये दोनों ही सेम है, ज़्यादा कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है इसमें। इसके अलावा दोस्तों आप बात करते हैं कि आप किस तरीके से यहाँ पर अकाउंट बना सकते हो, अपना पैसा डिपॉजिट कर सकते हो, डिपॉजिट के क्या-क्या ऑप्शन दिए गए हैं, विड्रॉल आप किस तरीके से कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप बिगनर हो, आपको कुछ भी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं है, या फिर आप फोरेक्स में पहली बार ट्रेड करने जा रहे हो, तो यहाँ पर आपको दो टाइप के अकाउंट मिल जाएंगे। ये सब अच्छी बात लगी इनकी कि अगर आप चाहते हो कि पहले आप प्रैक्टिस करो और आप पैसा नहीं लगाना चाहते, पहले प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको एक प्रैक्टिस अकाउंट दिया जाता है, ठीक है, जिसमें आपको कोई भी डिपॉजिट करने की जरूरत नहीं है। octafx, octafx से आपको कुछ अमाउंट दे देगा, जिसके थ्रू आप यहाँ पर Trading स्टार्ट कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। और जब आपको लगे कि भाई मुझे कुछ अब चीज़ें समझ में आ गई है, मैं अब एक्चुअल में Trading कर सकता हूं, तो फिर आप जाकर अपना रियल अकाउंट यहां पर बना सकते हो स्टार्ट Trading पर, जहां पर आपको बैलेंस लगाना होगा इस तरीके से। यहां पर आप देख सकते हो डिपॉजिट पे यहां पर 50% बोनस होता है। और लर्न मोर, अब लर्न मोर अबाउट 50% पर अगर हम जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हो ये सब कुछ बता रखा है। अगर आप octafx M T five का बनाते हो अकाउंट तो यहां पर आपको सब कुछ make a deposit in your account, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर सब तरीके के डिपॉजिट ऑप्शंस दिए गए हैं, वो चाहे पेटीएम हो, वो चाहे लोकल बैंक हो, बिटकॉइन हो, इंडियन कैश हो, स्क्रिल हो, ये सभी का इनको सपोर्ट मिला हुआ है। Master card, crypto currency, Indian net banking, UPI, ठीक है। तो ये सब, इन सभी के थ्रू आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो। तो ये हो गई बात। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं। तो प्रैक्टिस अकाउंट पर मैं क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से ओपन न्यू अकाउंट का मुझे ऑप्शन दिखेगा, जहां पर मुझे first name, last name, email और पासवर्ड को फिल करना होगा। तो दोस्तों मैं अपना अकाउंट बना लेता हूं, फिर मैं आपको समझाता हूं किस तरीके से आप यहां पर प्रैक्टिस Trading कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पर मुझे अपनी अकाउंट डिटेल भरनी होगी, ठीक है, कंट्री, इसके अलावा मैं सिटी जहाँ से हूँ, इसके अलावा street address, phone number, birthday, इसके अलावा have you trade forex before, yes और नो पर क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दूंगा तो ये जो मेरी डिटेल है वो फिलअप हो जाएगी। फिर डिपॉजिट और फिर Trading जो थर्ड ऑप्शन है उस पर हम चलते हैं। तो पहले मैं अपनी अकाउंट डिटेल्स को फिलअप कर देता हूँ, फिर डिपॉजिट वाले नेक्स्ट स्टेप पर अपन चलते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप अपनी डिटेल्स को वहां पर भर दोगे इस तरीके से एक इंटरफेस मिलेगा जहां पर आपको Trading अकाउंट के बारे में सब कुछ बताया गया है। यहां से मैं कैंसिल कर देता हूं और यहां पर आप देख सकते हो चूज अकाउंट पैरामीटर, यहां पर ओक्टा एम टी फोर है तो यहां से मैं सेलेक्ट करूंगा इसको, ठीक है। यहाँ पर ये प्रोफेशनल ट्रेडर्स के लिए, मतलब एक्चुअल अकाउंट जब आप बनाओगे तो, लेकिन अभी क्या octafx एम टी फोर पर मैं क्लिक करता हूँ, सेलेक्ट इसको करता हूँ, ठीक है। सेलेक्ट पर मैक्सिमम लेवरेज भी सब कुछ बता रखा है तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आप अकाउंट टाइप, ठीक है, डेमो पर मैं क्लिक करता हूँ, करेंसी यूएसडीटी लेवरेज यहाँ पर है और इसके अलावा बैलेंस मुझे पाँच हज़ार डॉलर का दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ से ये जरूरी है आपको अकाउंट टाइप रियल और डेमो इस पर करना होगा। तो मैं डेमो पर जाता हूँ अभी और कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो इस तरीके से मुझे मेरा एक एमी का अकाउंट मिल जाएगा, मतलब जो मेरा अकाउंट है वो हो जाएगा। और यहाँ से मैं फिर अपना जो प्राइवेट, अ, डिटेल्स है जो भी है उसको मैं स्टार्ट कर सकता हूँ। नोटिफिकेशन को मैं अलाउ कर देता हूँ, क्रिएट एन अकाउंट, तो मैं अकाउंट अपना बना लेता हूँ और यहाँ पर ओपन न्यू, ठीक है, जस्ट अ मिनट, यहाँ पर वही चीज़ रिपीट हो गई है। तो यहाँ से आप देख सकते हो congrats your new demo account is ready to go. और यहाँ से मैं log in to M T four web पर जाऊँगा और यहाँ से हम चलते हैं। इसके अलावा MetaTrader four Android app, first app, ये सब कुछ इसमें बताया गया है, ठीक है। तो आपको जो एप्लीकेशन है उस पर जाना है और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों अब मैं आपको सिखाने वाला हूं आप किस तरीके से octafx पर Trading करना शुरू कर सकते हो, ठीक है। डेमो अकाउंट के थ्रू मैं आपको सिखाऊंगा और अगर आपको लगे कि मुझे अब Trading करना आ गया है, ठीक है, इसके बाद में आप रियल अकाउंट में भी Trading करना शुरू कर सकते हो। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पर जाना है। आपने प्ले स्टोर अकाउंट पर जाके सिंपली सर्च बार में लिखना है octafx, तो आपको octafx trading ऐप मिलेगा जिसमें आपको इस तरीके से ये टेम्पलेट देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसके एक करोड़ से भी ज्यादा के डाउनलोड से, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अब चूंकि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है इसलिए मैं इसको ओपन करूंगा, ठीक है। दोस्तों जब आप octafx trading ऐप को डाउनलोड कर लोगे तो आपको कुछ इस तरीके से एक इंटरफेस देखने को मिलेगा जब आप एप्लीकेशन को खोलोगे, ठीक है। तो यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक साइन अप और एक लॉगिन। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं, यानी कि आप पहली बार ट्रेड करना शुरू कर रहे हैं octafx पर, तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपना अकाउंट क्रिएट करना है, जो कि बहुत बेसिक सी बात है। साइन अप पर आपको क्लिक करना है। साइन अप पर क्लिक करने के बाद में ये आपसे जो, जो भी डिटेल्स मांगेगा, जैसे first name, last name, email.
या पासवर्ड, तो ये जो प्रोसेस होता है इसको आपको कंप्लीट कर लेना है, ये इंफॉर्मेशन आपको फिलअप कर देना है। अब चूंकि मैंने पहले ही अकाउंट बना लिया है इसलिए मैं क्या करूंगा, लॉगिन पर क्लिक करूंगा। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद मैं मेरी ईमेल आईडी और पासवर्ड को फिलअप करूंगा। तो दोस्तों मैंने अब लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद में मुझे कुछ इस तरीके से एक इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां पर रियल एक टैब है, दूसरा टैब डेमो का है और तीसरा टैब है कॉन्टेस्ट। और ऊपर देख सकते हो octafx और जो ये दिल्ली कैपिटल के स्पॉन्सर है, ठीक है, ऑफिशियल पार्टनर है, तो ऐसा बताया गया है इसमें। और ऊपर आप देखोगे तीन लाइन जो दिखेगी ना इस तरीके से, उस पर आपको क्लिक करने के बाद में ये आपका अकाउंट पूरा आपको बता देगा, बिजनेस वगैरह, ठीक है, ये सारे आप एक बार देख लेना। सेटिंग पे जाके प्रोमो कोड, आवर ऑफर, ये सब कुछ आप इजीली देख सकते हो। इतना भी आप नॉन टेक्निकल नहीं हो कि मुझे आपको हर एक चीज समझानी पड़ेगी, ठीक है। तो सिंपली मैं क्या करता हूं, अभी डेमो अकाउंट को बनाता हूं। तो ये जो प्लस वाला आइकन मुझे दिख रहा है इस पर मैं क्लिक करूंगा, ठीक है। क्लिक करने के बाद में मुझे ये कुछ इस तरीके से एक इंटरफेस दिखाएगा जिसमें मैं क्या करूंगा, सपोज मैंने एम टी फोर को सेलेक्ट किया है, यहां से मैं इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद में ये मुझे पूछ रहा है अकाउंट टाइप, तो रियल और डेमो, तो मैं फिलहाल डेमो को सेलेक्ट करके रखा हूं। करेंसी में मैं, करेंसी में ये यूएसडीटी है और लेवरेज आप देख सकते हो वन एस टू फाइव हंड्रेड और बैलेंस भी आपका लगभग फाइव थाउजेंड का बता रखा है, ठीक है। तो अब मैं सिंपली क्या करूंगा, create trading account. Create trading account पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो मुझे कुछ इस तरीके से एक पॉपअप आएगा, your demo account is ready, यानी ये मेरा जो डेमो अकाउंट है वो रेडी हो चुका है। यहां से आपका ये सब कुछ लॉगिन आईडी और पासवर्ड बता रखा है और यहां से लेटर और टॉपअप दो साइन है। अगर आपका टॉपअप नहीं किया तो वो भी कर सकते हो। फिलहाल मैं लेटर पर क्लिक कर रहा हूं। अब मैं क्या करता हूं, यहां से ट्रेड पर स्टार्ट करता हूं। एक तो देखो टॉपअप वाला है, यहां से आप जो भी अमाउंट टॉपअप करना चाहते हो, सपोज वन थाउजेंड का, टू थाउजेंड का, वो टॉपअप कर सकते हो, वो आपके डेमो अकाउंट में आ जाएंगे। इसके अलावा जो दूसरा आपको एक ऑप्शन मिलेगा वो है ट्रेड का। ट्रेड पर मैं सिंपली क्लिक करूंगा और यहां से ये पूछेगा आपसे कि select the app for trading, तो दो बता रखे हैं इसने, द octafx trading app और एक है मेटा ट्रेडर फोर। तो फिलहाल मैं द octafx trading ऐप पर क्लिक करूंगा तो इसके बाद में मुझे कुछ इस तरीके से एक इंटरफेस खुलता हुआ दिखेगा, ठीक है। एक बार इसको लोड हो जाने दीजिए। लोड होने के बाद में कुछ इस तरीके से मुझे ये एक इंटरफेस दिखाएगा जिसमें आप टॉप पर देख सकते हो इक्विटी फाइव थाउजेंड डॉलर ये मेरे बैलेंस बता रहा है। इसके अलावा ऑल फेवरेट्स, फोरेक्स, क्रिप्टो, ठीक है, ये सब कुछ इसमें बता रखा है। ये ऊपर के जो भी आपको टैब्स देखने को मिल रहे हैं वो इजीली आप यहाँ पर कर सकते हो। फिलहाल मैं फोरेक्स वाले टैब पर जाऊंगा, यहां से देख सकते हो आप यूरो यूएसडी, जीबीपी यूएसडी, ठीक है, यूएसडी जेपीवाई, इस तरीके से पेयर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। सपोज मैं अभी सेलेक्ट कर रहा हूं यूरो यूएसडी। यूरो यूएसडी पे मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो मुझे कुछ इस तरीके से एक इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां पर आपको कुछ इस तरीके से कैंडलस्टिक पैटर्न देखने को मिल जाएंगे। वही जिस तरीके से हम क्रिप्टो में ट्रेड करते हैं, ठीक है, चार्ट्स के मदद से, सपोर्ट रेजिस्टेंस की मदद से, तो उस, उस तरीके से ही इसमें सेम चलता है, ठीक है। ज्यादा कुछ इतना बड़ा अंतर नहीं है। जैसा अभी ये बता रहा है, एक बड़ी सी हमें बियरिश कैंडल देखने को मिली। अब यहाँ पर आप देख सकते हो एक वापस से बुलिश कैंडल हमें बनती हुई दिख रही है। इसके अलावा यहाँ पर आप सिंबल्स देख सकते हो, लॉट्स आप प्लस या माइनस कर सकते हो। सपोज मैं अपने लोट्स बढ़ा रहा हूं ठीक है, माइनस भी कर सकते हो। और इस तरीके से हमें एक कैंडल जो पैटर्न है वो देखने को मिलेगा, मतलब कि एक चार्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेंगे M one, M five, M fifteen, M thirteen और उसका आपको चार्ट यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। मतलब वन मिनट, फाइव मिनट, पंद्रह मिनट, तीस मिनट और वन आवर्स के चार्ट पर आपको ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसकी सहायता से, इसकी हेल्प के थ्रू आप यहाँ पर Trading करना शुरू कर सकते हैं। अगर आपको आपका जो ट्रेड है उसको कैंसिल करना है तो मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आपका जो ट्रेड है वो यहां पर प्लेस हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप यहां पर Trading कर सकते हो। और अगर अब भी आपको कुछ समझ में नहीं आया है, कोई डाउट है, तो वो आपका डाउट मुझे एक बार कमेंट करके बता देना, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपका डाउट सोल्व करने के लिए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है octafx का, तो वहां पर क्लिक करके आप यहां पर इजीली साइन अप कर सकते हो और जो भी मैंने आपको प्रोसेस समझाया उसके थ्रू आप डेमो अकाउंट क्रिएट करके ट्रेड करना शुरू कर सकते हो, ठीक है। प्रोमो कोड भी वहां पर आपको मिल जाएगा, तो इजीली आपको इस तरीके से ये प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है और octafx पर अकाउंट बना लेना है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक वगैरह दिए हुए हैं तो उनका भी यूज कर लेना है। तो मिलते हैं जल्दी नए एपिसोड के साथ, टिल then bye bye.